हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही क्रिस्पी पानी पूरी की रेसिपी लेके आया हूँ। अगर आप इस को फॉलो करके बनाएंगे तो आपकी भी पूरियाँ इतनी ही क्रिस्पी बनेंगी। सुनाई दे रहा है कितनी क्रिस्पी है और ये बाद में ठंडी होने के बाद भी ये सॉफ्ट भी नहीं होंगी। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे डेढ़ कप सूजी लिया है, आधा कप गेहूं का आटा और हमने यहाँ पे एकदम गर्म पानी लिया है। इसे स्पून की सहायता से मिलाएं और बाद में इसे अच्छे से हाथों से मसल लें। हाथों से मसलने के बाद इसे हमें दस मिनट के लिए ढककर रख देना है। यहाँ हमने मटर को तीन चार घंटे सोक करने के लिए रख दिया था। उसके बाद हमें मटर को कुकर में डाल के एक गिलास पानी डालें और एक स्पून हल्दी तथा स्वाद अनुसार नमक डाल दें। नमक डालने के बाद उसमें तीन या चार सीटी आने तक पकने दें। जब तीन या चार सीटी आ जाए तो उसे चेक कर लें, हमारी मटर अच्छे से पककर तैयार है। दस मिनट बाद फिर से हमें आटे को अच्छा गूँथ लेना है, उसे मसल के अच्छे से गूँथ लें, फिर उसके दो टुकड़े करके उसमें छोटी छोटी लोइयाँ बना लें। यहाँ हमने अपने सभी लोइयों को तैयार कर लिया है। उसके बाद एक एक करके सभी पूड़ियों को बेलना है। आप इसे किसी भी शेप में अपने हिसाब से, अपनी पसंद के हिसाब से बेल सकते हैं। हमने दोनों शेप में बेला हुआ है। उसके बाद यहाँ पे हम सभी पूड़ियाँ बेल लिया है, उसे ढक कर पाँच मिनट के लिए छोड़ दे। पाँच मिनट बाद यहाँ पे हमने ऑयल गरम कर लिया है। ध्यान रहे ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए। ऑयल अगर अच्छे से गर्म नहीं होगा तो पूड़ियाँ अच्छे से नहीं फूलेंगी, इसलिए हमें ऑयल अच्छे से गर्म रखना चाहिए। एक एक करके सभी पूड़ियों को डालना है। डालने के बाद उसे थोड़ी देर पकने दें। एक एक करके ही सभी पूड़ियों को डाला। अगर आप एक साथ कई पूड़ियाँ डाल देंगे तो अच्छे से नहीं फूलेगी, इसलिए एक एक करके पूड़ियाँ डालें। जब पूड़ियाँ पक जाए तो लास्ट में हमने जितनी फ्राई किया है उसे थोड़ी देर के लिए धीमी आंच पर सभी पूड़ियों को फिर दोबारा फ्राई कर दें। यहाँ पे देखिए हमारी पूड़ियाँ कितनी क्रिस्पी हैं और ये बाद में सॉफ्ट भी नहीं होंगी। ऐसा करके हमने अपने सभी पूड़ियों को फ्राई कर लेना है। पानी पूरी का पानी बनाने के लिए हमें एक जार में धनिया, ग्रीन चिली, अदरक और लहसुन को डालकर अच्छा सा पेस्ट बना लें। ये सभी मसाले हमें बाद में डालने हैं। अच्छे से पेस्ट तैयार होने के बाद हमें यहाँ पे दो ग्लास पानी लेना है। दो ग्लास पानी में हमने जो पेस्ट तैयार किया हुआ डाल दें। डालकर उसे मिलाएं। मिलाने के बाद स्वाद अनुसार नमक डालें। नमक डालने के बाद एक एक करके हमने यहाँ पे सभी मसालों को डाल देना है। डालने के बाद उसमें हमने अच्छे से चलाने के बाद बूंदी डाल दिया। बूंदी डालने के बाद नींबू का रस डाल दिया। यहाँ हमारा तीखा चटपटा पानी बनकर तैयार है। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो please like, share, subscribe my channel. Thank you, bye.